राधे राधे दोस्तों, चैत्र नवरात्रि की बहुत सारे शुभकामनाएं। दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे कि नवरात्रि में हम कलश स्थापना कैसे करेंगे। कलश स्थापना का दो प्रकार का विधि होते हैं, दोनों प्रकार की विधि मैं यहाँ पे आप लोगों को बताऊंगी और साथ साथ में हमारे जो भी सामग्री हमें चाहिए उस सामग्री का भी डिटेल्स हम देंगे। माता रानी की राइट साइड में यानी कि सीधा हाथ के तरफ कलश स्थापना किया जाता है। कलश स्थापना के लिए इस तरह का आपको एक कलश लेनी है जो कि पीतल का हो सकता है, तांबे का हो सकता है या इस तरह का मिट्टी का भी हो सकता है। आप चाहे तो चांदी का भी कलश स्थापना कर सकते हैं। लोखंड का या लोहे का बना हुआ कोई भी चीज़ यूज़ नहीं होती है। कलश को भरने के लिए हमें जल चाहिए होगा और जल हमेशा शुद्ध जल होता है। तो सबसे पहले देखो, जल से भी पहले गंगा जल डाला जाता है। तो छोटी सी एक पात्र में आप गंगा जल ले लीजिएगा और इसके बाद देखिए क्या क्या सामान डाला जाता है। यहाँ पे मैंने लिया है लौंग, इलायची, एक रुपये का कॉइन। और जब आप लौंग लेंगे तो ये फूल वाली लौंग होना चाहिए, ये आप देख के लीजिएगा, छोटा टूटा हुआ लौंग यूज़ मत कीजिएगा। तो इसके साथ साथ हम एक फूल भी डालेंगे और इसके साथ हम डालेंगे हल्दी और कुमकुम। तो आप थोड़ी सी हल्दी और कुमकुम मेरा इस तरह का डब्बे में रखा रहता है तो ये डब्बे दोनों मैं ले लेती हूँ, बहुत ही शुभ माना जाता है, ज़रूर ले लीजिएगा। साथ में थोड़ी सी अक्षत आपको लेनी है और थोड़ी सी अक्षत भी आपको डालना है। एक मौली ले लीजिएगा, मौली से कंठ में बांधा जाता है कलश का और कंठ जो है ना खाली नहीं छोड़ा जाता है। इसके बाद देखिए जटा वाला नारियल लेनी है जिसमें जल समेत होना चाहिए, अगर हिला के देख लीजिएगा जल होनी चाहिए। नारियल के ऊपर लपेटने के लिए इस तरह का चुनरी ले लीजिएगा, लाल या पीला कोई भी कलर चलता है। और एक कलावा आपको और मतलब लेनी है जिसमें नारियल के ऊपर भी हम इस तरह से लपेटेंगे। यहाँ पे मैंने आम का पत्ते ले लिया है, आप अलग अलग इस तरह का पत्ते ले सकते हैं, पाँच, सात या ग्यारह संख्या में ले सकते हैं। और देखिएगा अगर एक ही डंठल में इस तरह से लगा हुआ पत्ता आपको मिल जाए तो वो ज़रूर ले लीजिएगा, क्योंकि इस तरह का जो पत्ते होते हैं ये ज़्यादा दिन तक एकदम हरा रहता है, एकदम से जीवित रहता है और सिंगल सिंगल पत्ते बहुत जल्दी सूख जाते हैं। इसके बाद देखिए पूर्ण पात्र रखने के लिए मैंने यहाँ पे एक चावल का पूर्ण पात्र लिया है। जिस चीज़ का भी आपका घट बना हुआ है या कलश बना हुआ है उसी चीज़ का पूर्ण पात्र भी यूज़ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। जैसे मैंने मिट्टी के लिए मिट्टी का पूर्ण पात्र लिया है और पीतल के लिए पीतल का। साथ में कुछ चावल हम ले लेंगे और इसी से हम अष्टदल कमल बनाएंगे। चावल का आप कलरफुल चावल यूज़ कर सकते हैं और अगर नहीं किया है तो आप इसमें थोड़ी सी हल्दी डाल दीजिए और फिर इसको अष्टदल कमल बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए पहले ही आप तैयारी कर लीजिए। तैयारी माने जैसे आपके पत्ते हैं सारे उनको अच्छी तरह से धो लीजिएगा, उनको ऊपर टीका कर दीजिएगा, सिंदूर, हल्दी, कुमकुम इत्यादि से टीका किया जाता है। तो इस तरह से आप तैयारी पहले ही कर लीजिए, अपने पत्तों को पहले ही सजा लीजिए, सुखा लीजिए।
और उसके बाद हम कलश स्थापना का तैयारी करेंगे। माता रानी की राइट साइड में यानी कि सीधी हाथ की तरफ कलश स्थापना किया जाता है। आप यहाँ पे बहुत अच्छी तरह से डिज़ाइनर एक अष्टदल कमल बना सकते हैं अलग अलग कलर से, लेकिन अगर आपको अच्छे से नहीं आता है तो आप सिंपल ऐसे आसन भी बना सकते हैं जिसके ऊपर कलश स्थापना करेंगे, और नहीं तो इसमें आप सिंपल एक अष्टदल इस तरह से बना सकते हैं जो कि बहुत ही जल्दी और आसानी से बन जाता है। तो आप इस तरह से एक अष्टदल बना लीजिएगा। तो देखिए मैंने भी यहाँ पे एक अष्टदल बना लिया है। और आप एक बात बार बार बोल रही हूँ कि सिंपल वाइट चावल आप यूज़ ना करें। यहाँ पे मैंने एक डेमो वीडियो बनाया है इसलिए कलर नहीं किया है, लेकिन आप थोड़ी सी हल्दी ज़रूर मिला लीजिएगा। इसके बाद जो कलश है इसको तैयार कर लेंगे। तो कलश के कंठ में यहाँ पे हम मौली बांधेंगे सबसे पहले। तो ये जल वगैरह आप कलश में डालने से पहले ही ये तैयारी करने कर लीजिएगा, इससे आपको बहुत सुविधा होगा। ठीक है, इसके बाद कलश के ऊपर हम स्वास्तिक बनाएंगे। तो लाल रोली से या सिंदूर से हम स्वास्तिक बनाएंगे। माता रानी को लाल रंग बहुत प्रिय होता है और स्वास्तिक शुभता का प्रतीक होता है। कलश में हम सभी देवी देवताओं का आह्वान करते हैं जो भी पूजा में, और कलश का जो जल होता है ये बहुत ही शुभ माना जाता है। पूरे घर की नकारात्मक एनर्जी को बाहर कर देते हैं और बहुत ही एक पॉजिटिव ऊर्जा का सृष्टि होती है और आपका बहुत सारे बिगड़ा हुआ काम भी बना देते हैं। तो इस तरह से हम कलश को सजा लेंगे। और आप चाहे तो अगर आपके यहाँ पे हल्दी से स्वास्तिक बनाया जाता है तो आप हल्दी से भी बना सकते हैं। इस तरह से कलश को तैयार करके हम उनके आसन में बैठा देंगे। ठीक है, आप जो है कलश में सबसे पहले आपको जो डालना है वह है गंगा जल। थोड़ा सा ही सही, जितना भी आपके पास है गंगा जल डालिए। और इसके बाद शुद्ध जल ले लीजिए। शुद्ध जल यानी कि जो हम पीने वाले पानी यूज़ करते हैं ना, तो वो जल शुद्ध जल होता है, वो जल ले लीजिए और कलश को कंठ तक भर लीजिएगा। कलश खाली नहीं होना चाहिए, आधा भरा नहीं होनी चाहिए, पूरा भरा होना चाहिए। सामग्री मैंने पहले ही आप लोगों को दिखा के रखा है क्या क्या सामान है, तो उन सभी सामग्री को हम कलश के अंदर डाल देंगे। इसके बाद देखिए थोड़ी सी हम हल्दी चढ़ाएंगे, कुमकुम चढ़ाएंगे और साथ में थोड़ी सी अक्षत चढ़ाएंगे। ये सारे चीज़ें कलश में ज़रूर आप लोग चढ़ा लेना। ठीक है, इसके बाद आप एक फूल लीजिए, कलश में चढ़ा दीजिए। और अब जो पत्ते हमने तैयार करके रखा है टीका देके, इन पत्तों को हम अच्छी तरह से सजा लेंगे। पत्ते आप पाँच ले सकते हैं, सात ले सकते हैं या तो फिर ग्यारह भी ले सकते हैं। तो देखिए इस तरह से पत्तों को सजा दीजिए। और ध्यान रखिए पत्तों का जो एंड पार्ट है जो वो जल में अच्छी तरह से डूबा हुआ होना चाहिए। अगर जल में रहेगा तो पत्ते जल्दी सूखेगी नहीं। दीप जब आप प्रज्वलित करोगे तो पत्तों से थोड़ी सी दूर में रखना, दीप की आंच से पत्ते खराब हो सकती है। तो आप अखंड दीपक अगर प्रज्वलित कर रहे हैं तो थोड़ी सी दूर प्रज्वलित कीजिएगा ताकि पत्ते गर्म ना हो। इसके बाद देखिए नारियल हम लेंगे और नारियल का जो ये पार्ट होता है ये फेस होता है, जो पीछे का पतला सा पार्ट होता है वो पूंछ होता है। तो ये पूंछ है, ये फेस है। ठीक है, तो फेस जो होता है वो पुजारी के तरफ मतलब आपके तरफ होना चाहिए।
नारियल का फेस अच्छी तरह से समझ लीजिए। फेस कौन सा होता है? जहाँ पे तीन डॉट बना रहता है। अगर हम इनका जो जटा है ये निकाल देते हैं तो तीन डट डॉट बना रहता है, वही नारियल का फेस। इसके बाद जो चुनरी लेके आए हैं वो अच्छी तरह से लपेट दीजिए, ऊपर से कलावा से बांध दीजिए ताकि चुनरी ना खुले।
होता है।
तो इसी तरह से नारियल को हम तैयार कर लेंगे। फेस को अपनी तरफ करते हुए और पूंछ को पीछे की तरफ करते हुए नारियल को इस तरह से पूर्ण पात्र के ऊपर प्रतिष्ठा कर देंगे। तो देखिए इसी तरह से हमारा कलश स्थापना संपूर्ण हो जाता है। कलश स्थापना का दूसरी विधि जो है, इस तरह से जो जवारे हमने उगाया था, जिसका डिटेल्स वीडियो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया हुआ है, उसी के ऊपर मिट्टी की कलश का स्थापना किया जाता है। ठीक है, तो कलश आपको तैयार बिल्कुल उसी तरह से करना है जैसे मैंने अभी अभी आप लोगों को दिखाया है। और सिर्फ इसमें डिफरेंस ये है कि यहाँ पे हमने मिट्टी की कलश लिया है और मिट्टी का ही पूर्ण पात्र लिया है। नारियल को भी बिल्कुल उसी तरह से रखना है जैसे मैंने अभी आपको कहा है। तो देखिए दोनों विधि बिल्कुल सही है। आप अष्टदल कमल के ऊपर स्थापित कर सकते हैं या तो फिर आप इस तरह से जो जवारे होते हैं उनके पात्र के ऊपर भी स्थापित कर सकते हैं। कलश स्थापना इसी तरह से किया जाता है। और आई होप आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल है और सरल भी। अगर आप लोगों को इस वीडियो में कुछ भी पसंद आया तो please like share and comment. Channel को ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करके रखिए। बहुत आप लोगों से एक अनुरोध है कि आप लोग अपना सपोर्ट हमें ज़रूर देते रहिए। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे, जय माता दी।